हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे A M A education channel के ऊपर। आज की हमारे वीडियो के अंदर हम करेंगे organisation culture, management concepts and organisational behaviour unit four के मेरे नोट्स। हमारी जो पिछली वीडियो थी उसके अंदर हमने किया था ऑर्गेनाइजेशनल क्लाइमेट। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जाके चेक कर सकते हैं। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले चैनल को जाकर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें फॉर न्यू अपडेट्स। तो आज की हमारी वीडियो के अंदर हम करेंगे organisational culture. Organisational culture, organisation culture का मतलब क्या होगा, एक ऑर्गेनाइजेशन का किस टाइप का कल्चर है, उसकी वैल्यूज़, उसकी एक्सपेक्टेशंस, उसकी प्रैक्टिसेस वो किस टाइप से गाइड करता है। जैसे कि आपको पता होगा कल्चर का मतलब होता क्या है। हर एक कंट्री का अलग-अलग कल्चर होता है और हर एक हमारे देश के अंदर हर एक स्टेट का अलग-अलग कल्चर है। जैसे कि हमारे गुजरात के अंदर नवरात्रि बहुत अच्छे से मनाई जाती है, बहुत फेमस है वहाँ की नवरात्रि। उसी टाइप से महाराष्ट्र के अंदर क्या होता है कि गणपति बापा का स्वागत बहुत अच्छे से किया जाता है और उनको बहुत अच्छे से लेके आया जाता है। उसी टाइप से हमारे पंजाब के अंदर लोहड़ी वगैरह बहुत अच्छे से मनाई जाती है और हमारे हर एक त्यौहार को अलग-अलग तरीके से मनाया जाता है, हर एक चीज़ को अलग-अलग तरीके से मनाया जाता है। उसी तरीके से ऑर्गेनाइजेशन का एक अलग से कल्चर होता है कि organisation culture is the collection of values, expectation and practices that guides and inform the action of all team members. Organisation culture एक कलेक्शन होता है उनकी वैल्यूज़ का कि आपको किस तरीके से काम करना है, किस टाइप की प्रैक्टिसेस हैं, गाइड आपको करेंगी यूनिफॉर्म एक्शन, टीम मेंबर को किस टाइप से काम करना है, वो सब चीज़ें ऑर्गेनाइजेशन कल्चर के अंदर बताई जाती हैं। Think of it as the collection of traits that makes your company what it is. वो आपको बताती है कि आपकी जो कंपनी वो क्या है, आपका कल्चर किस टाइप का है। जैसे कि क्या होता है कि हर जगह पे अलग-अलग तरीके के कपड़े पहने जाते हैं। आप सभी को पता है कि, कि, कि किसी जगह पे कैसे कपड़े पहने जाते हैं, किसी जगह पे क्या कल्चर है। उसी टाइप से एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अलग-अलग कल्चर होता है। हर एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अपना एक अलग से कल्चर होगा कि भाई जैसे देखो स्कूल के अंदर जितने भी स्कूल होते हैं, हर एक स्कूल के अंदर अलग-अलग ड्रेस होती है, उनका एक अलग-अलग डिसिप्लिन होता है, अलग-अलग कल्चर होते हैं, अलग-अलग रूल्स होते हैं। उसी टाइप से होता है जैसे कि अभी इसके अंदर बोला गया है एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अलग-अलग चीज़ें होती हैं, अलग-अलग उनके कल्चर्स होते हैं। A great culture please positive traits that leads to improve performance will a dysfunctional company culture brings out quality that hinders even the most successful organization. हर एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो उसका कल्चर होता है वो एक पॉजिटिव, अगर आपका अच्छा कल्चर है, आप अच्छे से आपके सारे आपकी गाइडेंस अच्छी, आपकी वैल्यूज़ हैं, आप किस तरीके से आपने रूल्स बना रखे हैं वो बहुत अच्छा है, तो आपकी जो कंपनी की परफॉर्मेंस है उसको, आपकी जो ऑर्गेनाइजेशन की परफॉर्मेंस है उसको सक्सेसफुल करने में वो बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। जैसे ये नहीं बोलते कि ये जो इंसान है वो रूल रेगुलेशन के अकॉर्डिंगली ही चलता है, अपने रूल्स के अकॉर्डिंगली चलता है। तो उसी टाइप से अगर एक ऑर्गेनाइजेशन अपने गाइडनेस के अकॉर्डिंगली, उनकी वैल्यूज़ एंड उनके कल्चर के अकॉर्डिंगली चलेगी तो वो डेफिनेटली सक्सेसफुल हो जाएगी।
अब थोड़ा सा हम मेरी ड्राइंग के अकॉर्डिंगली समझेंगे कल्चर होता क्या है। इन्वायरमेंट एंड एटमॉस्फेयर, हमारा, हम किस इन्वायरमेंट के अंदर रहते हैं, हमारा एटमॉस्फेयर क्या है, उसके ऊपर हमारा कल्चर डिपेंड करता है। कंपटीशन, कंपटीशन कितना है, स्टैंडर्ड एंड पॉलिसीज़, आप कौन से स्टैंडर्ड्स, कौन सी पॉलिसीज़ को यूज़ कर रहे हैं, लीडरशिप, आपको लीड कौन कर रहा है, तो उसके अकॉर्डिंगली आपका कल्चर होगा कि मतलब देखो, एक हम ये नहीं बोलते कि ये मॉडर्न इंसान है, इसकी थिंकिंग जो है वो बहुत ज़्यादा मॉडर्न है, तो उसी टाइप से एक हम ये बोलते हैं कि बहुत ज़्यादा टिपिकल इंसान है, इसकी थर्ड क्लास सोच है या कितना भी है, मतलब कुछ भी है, तो वो सब चीज़ें आपके किसके ऊपर डिपेंड होती है, आपके लीडर के, आपको गाइड कौन कर रहा है, तो वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। सबसे इम्पोर्टेंट होते हैं लोग, कि कैसे लोगों के अंदर आप रहते हैं, तो वो आपका कल्चर डिपेंड करेगा कि जैसे आप किसी टाउन के अंदर, कोई छोटे विलेज के अंदर रहते हो तो वो उसके अंदर उसका कल्चर अलग होगा। आप बड़ी सिटी के अंदर रहते हो तो उसका कल्चर अलग होगा, उनका, उनकी थिंकिंग अलग होगी, तो वो लोगों के ऊपर डिपेंड करता है। एंड एक ऑर्गेनाइजेशन, एक ऑर्गेनाइजेशन डिपेंड करती है कि उसका मतलब वो सब चीज़ों को देख के उसका कल्चर किस टाइप का होगा, एक ऑर्गेनाइजेशन किस तरीके से काम करेगी, वो उसके कल्चर के ऊपर डिपेंड होता है, उसकी गाइडेंस के अकॉर्डिंगली उसके ऊपर डिपेंड होता है। ये था हमारा कल्चर होता क्या है। Four types of organisation culture. Organisation culture के अंदर हमारे चार टाइप दिए गए हैं। First was adhesive culture, the dynamic entrepreneurial create culture, clan culture, the people oriented friendly collaborate culture, hierarchy culture, the process oriented structured control culture, last was market culture, the result oriented competitive compete culture. इसको हम मेरी ड्राइंग के अकॉर्डिंगली समझेंगे क्योंकि आपको पता ही है मेरी ड्राइंग बहुत अच्छी है। First was the clan culture. इसके अंदर क्या होता है, एम्प्लॉयज़ का बॉन्ड स्ट्रॉन्ग किया जाता है, वो अपना एक बॉन्ड शेयर करते हैं just like a big family, एक बड़ी फैमिली के accordingly. Employee share a bond like one big family, some interest similar community level and upholds a strong sense of work normally. इसके अंदर क्या है कि हम बहुत बड़ी फैमिली बना लेते हैं, जैसे हमारी यूट्यूब फैमिली है वो धीरे धीरे बढ़ती जा रही है, उसी टाइप से इसके अंदर एम्प्लॉयज़ एक बहुत बड़ा स्ट्रॉन्ग एक बॉन्ड बना लेते हैं अपने एक दूसरे के साथ और अपना अच्छे से काम करते हैं। जो भी इंटरेस्टेड कम्युनिटीज़ होती हैं उनके साथ अपना एक अच्छे से बॉन्ड बना लेते हैं। The adhesive culture employees have a strong community in the creating new standards, maintain continuous improvements and consequently finding create creative solutions. इसके अंदर क्या बोला है कि वो नए नए स्टैंडर्ड्स को लेके आता है, नए नए स्टैंडर्ड्स, न्यू स्टैंडर्ड्स को, नई नई चीज़ें लेके आता है मार्केट के अंदर, नया नया, जैसे ये बोलते हैं कि हर बार एक कुछ नया अपने आप को इम्प्रूव करने की कोशिश करते हैं ये लोग और नए नए सॉल्यूशंस ढूंढते हैं कि हाँ हम ऐसा कर सकते हैं, हाँ हम ऐसा कर सकते हैं, इस टाइप से। Next was the hierarchy culture. The work environment is considered well defined and formal which strict Protocols, rules, regulation and policies to ensure order, efficiency and consequences. इसके अंदर क्या बोला है, हायरार्की कल्चर के अंदर, इसके अंदर जो वर्क इन्वायरमेंट है वो रूल्स रेगुलेशन के अकॉर्डिंगली होगा। जो रूल्स बनाए गए हैं उनके अकॉर्डिंगली वो काम करेंगे, उसी के अकॉर्डिंगली जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन है वो रन करेगी। लास्ट हमारा the market culture. Market culture के अंदर क्या है, चीज़ों को जीतने के लिए काम किया जाता है कि हमें जो भी हमारा गोल है वो अचीव किया जाए। The values are based on winnings and beating of all rivals, hence the business strategy, measures and producer. जो भी मेजर्स एंड प्रोड्यूस प्रोसेस हैं वो अपने जो बीट करने के लिए होते हैं कि भाई हमें जीतना है, जीतने के लिए वो काम करते हैं और विनिंग जीतने के लिए वो काम करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा characteristics of a successful organisation culture. क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं? फर्स्ट वाज पर्पस ड्राइवन। पहले हम यह देखते हैं कि हमारा पर्पस क्या है। Employees with a purpose in their work report 1.7 times higher job satisfaction and were 1.4 times more engaged at work fulfilling the higher level of performance. कि हमारा काम करने का पर्पस क्या है, आपको कितनी देर तक आपका काम करना है, आपको कितनी सेटिस्फेक्शन आपके काम से मिल रही है नहीं कर, मिल रही है। ये जो बंदा है बहुत ज़्यादा काम करता है, आपको दिख रहा होगा कितने घंटे ये काम करता है और किस टाइप से काम करता है। इसके सारे हाथ, एक हाथ इधर है, एक हाथ इधर है, तो उस टाइप से आपको समझ में आ रहा होगा कि आपकी मेरी ड्राइंग याद रहेंगी। जब आप पेपर दे के आओगे तो आपको ये लगेगा, आपको पॉइंट्स याद आएँगे कि हाँ उसने ऐसे बंदे बना रखे थे। और पर्पस ड्राइवन आपका बहुत से पर्पस के अकॉर्डिंगली आप काम करते हैं अपनी जॉब को सेटिस्फाई करने के लिए कि आपके जो भी काम है वो सारे आपके फुलफिल होने चाहिए। नेक्स्ट है इफेक्टिव कम्युनिकेशन होनी चाहिए। देखो ये कितने अच्छे से माइक में बोल के इफेक्टिव कम्युनिकेशन कर रहा है। And effective communication culture generally get works done work more efficiently as instructions are delivered in the clear and consequences manner. It also build trust and increase the exchange of ideas. Effective communication बहुत ज़्यादा ज़रूरी है एक बिजनेस के अंदर। जो भी आपके आइडियाज़ हैं वो बिल्कुल क्लियरली, जो भी आपकी इंस्ट्रक्शंस है वो क्लियरली दूसरे बंदे तक जानी चाहिए। ये नहीं है कि आपकी आइडियाज़, आपकी जो इंस्ट्रक्शंस है वो अलग हैं और दूसरे बंदे तक कुछ और बात गई है, तो वैसा नहीं होना चाहिए। आपकी बिल्कुल इफेक्टिव कम्युनिकेशन होनी चाहिए, चाहे उसके कान में जाके बोल के आओ, बट इफेक्टिवली होनी चाहिए। वैल्यूइंग फीडबैक, हमारी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जब भी हम कोई काम करते हैं तो हमें ज़रूर फीडबैक लेना चाहिए ताकि हमें पता चले कि हमारी क्या गलती थी, उसको हम इम्प्रूव कर पाएँ। ऐसा नहीं है कोई भी काम हम बिल्कुल परफेक्टली तो नहीं कर पाते हैं, लेकिन कई बार क्या होता है कि हमारा काम अच्छे से नहीं हो पाता है, तो हमें पहले फीडबैक लेना चाहिए और अगर अच्छे से हो भी गया है तो भी हमें फीडबैक लेना चाहिए ताकि हम उस चीज़ को और भी इम्प्रूव कर पाएँ और भी अच्छे से कर पाएँ। Organization that values feedback culture let their employees voice and opinions he heard, leading to company improvements and increase and retention rate. कि अगर हम उनसे फीडबैक लेते हैं, अगर वो कोई और अच्छा आइडिया दें तो हम अपने काम को और भी अच्छे से कर पाएँगे। जैसे हमने कोई भी इवेंट ऑर्गेनाइज़ किया है तो उसके अंदर हमें अपने एम्प्लॉयज़ से फीडबैक लेना चाहिए कि आपको क्या कमी लगी, एज ए एम्प्लॉयज़ बताइए आप, या फिर एज ए ऑडियंस बताइए कि आपको क्या कमी लग रही है इस चीज़ के अंदर, और उनसे फीडबैक लेके देन उस चीज़ को इम्प्रूव करना चाहिए। People oriented. The people oriented organization cultures priors its employees by recognizing all their efforts, making employee feel appropriated and have a good sense of belonging at a work. People oriented organization culture का मतलब क्या होता है? एम्प्लॉयज़ रिकॉग्नाइज करते हैं कि उनके एफर्ट्स कितने हैं एंड एम्प्लॉय को फील करते करवाते हैं कि आपकी आप अपने काम पे हैं। जैसे कि ऐसा इन्वायरमेंट उसको प्रोवाइड करवाया जाए कि हाँ उसको लगे कि मैं जॉब पे आया हूँ, ऐसा नहीं कि उसको ये लगे ही नहीं कि मैं कहीं काम करने आया हूँ। मतलब थोड़ा सा ऐसा इन्वायरमेंट प्रोवाइड करवाया जाए, उसका ऑफिस वगैरह जैसे इसमें मैंने बना रखा है कि बिल्कुल ऑफिस के अंदर वो लैपटॉप पे बैठा है तो बिल्कुल पता चले कि हाँ ये इंसान अभी यहाँ पे ऑफिस के अंदर है, काम कर रहा है। Team oriented. A team oriented environment always employees to easily help each other when needed at as they have higher understandings of each other functions. एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर उसका जो कल्चर है वो टीम ओरिएंटेड होना चाहिए, अपनी टीम के अकॉर्डिंगली वो सारे काम करें। अगर टीम ये चाहती है तो वो करे, अगर आप टीम मेंबर्स के अकॉर्डिंगली काम करेंगे तो आपका जो काम है वो ईजिली हो जाएगा। आप टीम के अंदर काम देखो, एक तो एक बंदा काम करे और एक चार बंदे मिलके काम करे तो वो चार बंदे जब मिलके काम करेंगे वो ज़्यादा जल्दी होंगे एक बंदे के अकॉर्डिंगली, तो वो आपका जो काम है वो ईजिली हो पाएगा। इसीलिए हमें टीम के अकॉर्डिंगली टीम ओरिएंटेड काम करना चाहिए। देखो टीम अपने साथ चल रही है साथ साथ। इसी के साथ हमारा ऑर्गेनाइजेशन कल्चर का जो टॉपिक है वो कंप्लीट हो गया है। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई और मेरी ड्राइंग्स पसंद आई तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जो बताना कि आपको कैसी लगी वीडियो, और कोई भी डाउट है तो वो भी आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। कोई टॉपिक रह गया है तो वो भी आप लोग मुझे बता सकते हैं। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। Thank you for watching my video.